केंद्र और चार धमों में सबसे पुराना धाम है जगनात धाम जिसका जिक्र सकंद पुरान, नारत पुरान, पद्मपुरान और ब्रह्मपुरान में भी मिलता है ओडिसा के पूरी शहर का जगनात मंदिर भगवान स्री कृष्ण का दुनिया का सबसे बड़ा मंदिर है यहाँ भगवान स्री कृष्ण अपने बड़े भाई बलराम और बहन सुबद्रा के साथ विराशते हैं। यहाँ हर साल आसार के खास महीने में दुनिया भर से लाखोश रधालू मरते हैं। कहते हैं कि इस मंदिर को 12 सदी में कलिंगा के राजा अनंत वर्मन चोड गंगदेव ने बनवाना शुरू किया और फिर ओडिसा के शासक अनंग भीमदेव के शासनकाल में इसे मोजुदा आकार मिला। और एक ऐसे मंदिर का निर्मान हुआ जिसकी बनावट आज भी हर किसी को हैरान कर देती है। लेकिन इसका जवाब किसी को नहीं मिला। ये जंडा इतना भव्व है कि ये इस शहर के किसी भी कोने से देखा जा सकता है। आम तोर पर हर मंदिर के गुंबत पर पक्षी तो दिखते ही है। लेकिन आपको ये चानकर हैरानी होगी कि इस गुंबत के ऊपर या आसपास कोई भी पक्षी उड़ता दिखाई नहीं देगा। और सेकडो सालों से आज तक इस गुंबत पर कभी किसी को कोई पक्षी बैठा भी नहीं दिखाई दिया। इस मंदिर के ऊपर से कोई भी विमान आज तक नहीं गुजर पाया। विमान इस क्षेतर में आता तो है लेकिन ठीक इस मंदिर के उपर से नहीं गुजर सकता लेकिन ऐसा क्यों है ये किसी को नहीं पता कोई नहीं जानता कि क्यों इस मंदिर के उपर से गुजरने वाले विमानों का रास्ता अपने आप बदल जाता है ये मंदिर करीब 4 लाख वर्गफूट शेत्र में फैला है और इसकी उचाई 24 फूट है मंदिर के पास खड़े रहे कर इसका गुम्बद देख पाना असंबव है और इस मंदिर की च्छाया दिन के किसी भी समय किसी भी दिशा में दिखाई नहीं देती इस मंदिर के गुम्बद पर लगा सुदर्शन चक्र अश्टधातू से बना है और शहर के किसी भी हिस्से से आप इस सुदर्शन चक्र को देख सकते है मंदिर का ये महाचमतकार हैरान कर देने वाला है यहां रोजाना लाखों लोगों का खाना बनाय जाता है हजारों सालों से चली आरही परंपरा के अनुसार इस रसोई में मिट्टी के बरतनों में ही खाना पकता है और इस महाप्रसाद को रोजाना 800 लोग मिलकर बनाते है यहां पकाय जाने वाला प्रसाद साथ बरतन एक दुसरे की उपर रखकर पकाय जाता है लेकिन हैरान कर देने वाली बात तो ये है कि उपर के बरतन का खाना सबसे पहले पकता है जबकि सबसे तेज आच सबसे नीचे वाले बरतन में लगती है ये कैसे और क्यों होता है इसका जवाब किसी के पास नहीं है जरा सूची की 10 से 20 फिट की दीवार पर सीधे चटने के खयाल से भी हम डर जाते है लेकिन पुरी के जगनात मंदिर में गुम्बत का जंडा बदलने वाला शक्स हर रोज 214 फिट उची दीवार पर चड़ता है और वो भी उल्टा, जी हाँ, हजारों सालों से चली आ रही मानने तके अनुसार उल्टा चड़कर ही इस मंदिर का जंडा बदला जाता है आम तोर पर दिन के वक्त हवा समुदर से जमीन की तरफ बैती है और शाम के दोरान जमीन से समुदर की तरफ लेकिन जगनात पूरी में ठीक इसका उल्टा होता है और इसके पीछे का कारण कोई नहीं जानता जगनात मंदिर समुदर की करीब है इसलिए समुदर के लहरों की आवाज मंदिर में सुनाई देती है मंदिर का ये सीहद्वार सबसे रह समय है जैसे ही आप सीहद्वार में दाखिल होंगे आपको समंदर के लहरों की आवाज सुनाई दिनी बंद हो जाएगी लेकिन आप जैसे ही इस द्वार को पार करके अंदर दाखिल होंगे आपको लहरों की आवाज दोबारा सुनाई दिन लगेगी एक राज ये भी है कि यहाँ भगवान जगनात की हर साल रथियात्रा निकलती है और उस दिन बारिश होती ही है सदियों से लोगों ने यहाँ कोई भी साल ऐसा नहीं देखा जब इस दिन आस्मान सूख रह गया हो अब इन सारी बातों को चमतकार कहा जाए या कुछ और लेकिन जगनात मंदिर के ये चमतकार आज तक सभी के लिए एक पहली है